यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस बार ईद को लेकर कई पाबंदियाँ लगा दी हैं। सीएम योगी ने पाबंदियाँ इस तरह से लगाई हैं जिससे कि ईद भी मन जाए और दूसरे लोगों की भावनाओं को ठेस भी ना पहुँचे। कोरोना वायरस को देखते हुए सीएम योगी के इस कदम की हर कोई तारीफ कर रहा है। टीएफआई पर आपका स्वागत है और मैं विक्रांत धड़क आपको बताने जा रहा हूँ कि यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ ने Bakrid पर ऐसे क्या प्रतिबंध लगाए हैं जिनकी हर तरफ तारीफ हो रही है। ईद अल अधा एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ है कुर्बानी का त्योहार। भारतीय उपमहाद्वीप के मुसलमानों के लिए अरबी बोलना नाक से अखरोट तोड़ने के समान था, क्योंकि वे सभी हिंदू थे जो धर्मांतरित हो मुसलमान बने थे। तो उपमहाद्वीप के लोगों ने ईद अल अधा को Bakrid अथवा उसके संधि विच्छेदित संज्ञा बकरा ईद का नाम दे दिया। यह उच्चारण में तो आसान था ही, समझने में भी सरल था। बकरा ईद वो इस्लामिक त्योहार है जिस दिन बकरों की कुर्बानी दी जाती है। कुछ रईस मुसलमान गायों और ऊंटों को भी हलाल करने से नहीं चूकते। Bakrid अन्य त्योहारों की तरह हर वर्ष आता है और प्राय हर वर्ष ही इसे लेकर अनेक प्रश्न उठते हैं। पशु प्रेमी इस दिन पशु प्रेमवश इस त्योहार का खंडन करते हैं। वामपंथी विचारक और पशु संरक्षक समूह इस दिन मुँह में तृण डालकर मौन व्रत धारण करते हैं। Bakrid मनाने वाले Bakrid मनाते हैं और फिर प्राय सभी दल अगले वर्ष की प्रतीक्षा में लग जाते हैं। इस वर्ष Bakrid 21 जुलाई को पड़ रही है और सभी गुट पुराने रागों के साथ डटे हुए हैं। इसके इतर एक और वर्ग है और वो है सरकार का। उत्तर प्रदेश में हिंदू हृदय सम्राट योगी आदित्यनाथ की सरकार है और जैसे विशेषणों से वे अलंकृत होते हैं, उनकी क्रिया भी कुछ वैसी ही होती है। इस बार के Bakrid संवाद में सबसे बड़ा निर्णय भी उन्हीं का है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ ने अपनी चिर परिचित आक्रामक शैली में कुछ निर्देश प्रेषित किए हैं जो इस प्रकार हैं। गाय और ऊंटों की कुर्बानी प्रतिबंधित है, किसी अन्य निषिद्ध पशु की कुर्बानी प्रतिबंधित है, किसी भी सार्वजनिक स्थल पर कुर्बानी प्रतिबंधित है, Bakrid में 50 से अधिक लोगों का जमा होना प्रतिबंधित है। पूरा विश्व इस समय कोरोना महामारी की चपेट में है और ऐसे में योगी आदित्यनाथ के यह निर्देश स्वागत योग्य हैं। वैसे भी जब त्योहार त्योहार न रहकर सार्वजनिक झांकी बन जाए तो त्योहार का महत्व नहीं रह जाता। यह सत्य है कि भारत एक सेकुलर अर्थात धर्मनिरपेक्ष देश है, परंतु एक धर्म विशेष के त्योहार अगर दूसरों के लिए रोग और भय का कारण बने तो ऐसे निर्देश आने परम आवश्यक हैं। Bakrid के समय सार्वजनिक स्थलों पर पशुओं को काटने से अनेक स्वास्थ्य संकट पैदा हो सकते हैं। ऊपर से रक्त और तड़पते पशुओं का निर्मम दृश्य कईयों को विचलित भी कर सकता है। गाय हिंदुओं की आस्था से जुड़ी है। गोवंश वध पर हिंदू अतिशय क्रोधित होते हैं, इसलिए गाय की कुर्बानी पर लगाया गया निषेध स्वागत योग्य है। योगी आदित्यनाथ वैसे तो हिंदू महंत हैं, परंतु उनकी सर्वधर्म समभाव की सोच प्रशंसनीय है। अपने उचित निर्देशों द्वारा जहाँ योगी जी मुसलमानों को अपना त्योहार मनाने से रोक नहीं रहे हैं, तो वहीं हिंदुओं और अन्य वर्गों का भी भली भांति सम्मान कर रहे हैं।